कैप्टन अमरेंदर सिंग की तरफ से करतारपूर साहिब संबंदे दिये भयान की आम आदमी पार्टी के रूपर से विधायक अमरजी सिंग संदोवा ने अलोशना की है अजननद पूर साहिब में एक प्रेस कांफरेंस के दोरान पतलकारों से बात करते वक्त उन्होंने बताया कि कैप्टन अमरेंदर सिंग की तरफ से दिये बयान की वहःपूर जोर निखेदी करते हैं क्योंकि लाखो सिखों की अरदास के सदका करतारपूर लांगा खुलने ज के लाव उन्होंने कहा कि वहे आम आदमी पार्टी और के वफादार सिपाई है और खेरा जब पार्टी में थे तब वहें उनका सदकार करते थे क्योंकि खेरा अमरजी संदोगा के नेता थे अब महें पार्टी छोड़कर जा चुके हैं और जो भी केजरिवाल के और आम आदमी पार्टी के साथ होगा संदवा उनके साथ होंगे अंगा से नैना देवी रोड का नैशनल हाईवे का प्रोजेक्ट कैंसल होने पर उन्होंने कहा कि इस प्रोजेक्ट पर दोनों सरकारें फेल हो चुकी हैं जिसके चलते एंपी चंद माजरा को स्तीफा देदाना चाहिए मांतरी साथ नो भी लेटर लेख देता है के तुसी सड़क दी इनक्वारी कराओ पर जड़ा नबा लाख रपया लोकां दी खून पसीनी टेक्स दी कमाई दा पैसा है वो क्यों में लग जानी साही टांगिनाड़ पीशे मीने में पचे क्यों बड़े बड़े खड़े हुदो बड़े पर गया तुसी मौकी देगवा है देखो एतो लाके अगाम पर दो लाके खूई तो किड़े कड़े खड़े है मैंने तो अड़े रही में एही अपील करनी चांदा है कि पाई जड़े सरकार है दूसरी तरफ मोधी सरकार पर निशाना लगाते हुए आप सुप्रीमों केजरिवाल की कल रात रहुल गांदी के साथ हुई मीटिंग के संबंद में कहा कि मोधी को हराने के लिए पार्टियां इकठी हुई है मुख मकसद यही है कि मोधी सत्ता में ना आए मोधी दे खलाफ है बेलकुल मैं देखो बदिया है पंजाज़ा हिंदोस्तान है साथ दा मोधी दे खलाफ है क्योंके उन्हें बटे बडे का पड़े करें है सही है लोकाना फैंसला सही देता है ठीक है सरकार दे मोधी दे खलाफ वाना जाहिए द्धा सीधा आप भी लड़ाई लड़ रहे हैं कि किसे तरह मुड़के मोधी साथी द्वारा सरकार नहीं आने चाहिए दी